बांग्लादेश में सत्ता परिवर्तन के बाद वहां तनाव है और खास तौर पर हम देख रहे हैं कि हिंदुओं के लिए आक्रोश दिखाई दे रहा है। मैं इस वक्त भारत बांग्लादेश की सीमा पर एक एक रिफ्यूजी कैंप है, हिंदी हिंदू रिफ्यूजी कैंप, वहां पर हूं। ये मेरे साथ हैं और वो कहाँ गई आप? इधर आइए आप भी। ये भी मेरे साथ हैं और ये देखिए एक कॉल पर ऑलरेडी चल रहे हैं, वो बांग्लादेश में ही है। आ, कौन है इनके? आपको हिंदी आती है? हिंदी नहीं आती है।
তোমার কে হয় ওটা?
ये पूछ के बताएंगे क्योंकि इनके भाई हैं वहां पर।
इनका भैया होता है। हाँ।
जरा उनसे पूछिए कि वो वहां पर ठीक है, हिंदुओं के साथ वहां क्या क्या हो रहा है, जरा बताएं।
বলছি তোমার ওইখানে কি সমস্যা হচ্ছে তোমাদের এখানে তোমাদের সাথে?
हिंदुओं के साथ साथ क्या क्या हुआ है पूछो, पूछो जोर से।
ও দাদা,
तो ये देखिए कॉल चल रहा है, ये मैं आपको लाइव कॉल दिखा रही हूँ। ये कॉल चल रहा है, ये इनके भाई हैं और वो कॉल पर पूछ रही हैं। क्या बता रहे हैं वो?
वो बोल रहा है उधर उन, उनका आजू बाजू में सब हंगा लगा रखा है। हाँ, हंगामा हो रहा है।
हंगामा हो रहा है? कैसा हंगामा हो रहा है पूछिए जरा, कैसा हंगामा किया जा रहा है?
কিরকম অত্যাচার করছে তোমাদের?
कैसा हंगामा किया जा रहा है? दस दिन बीस दिन से वो यहीं पर है।
ओ, नहीं नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं बोल रहे, बोल रहे अ, दस बी- अ, दस आदमी आ रहा है, वो घर लूट वूट वगैरह करके लेके चला जा रहा है।
दस दस आदमी आ रहे हैं और घर लूट करके लेकर जा रहे हैं।
हाँ, जा रहा है।
इनका नाम क्या है?
তোমার নাম কি দাদা? রমেশ সরকার।
रमेश सरकार। और पूछिए सिर्फ हिंदुओं के साथ किया जा रहा है?
তো শুধু হিন্দুদের সাথে করছে তো? हिंदू मुस्लिम दोनों मिलके कर रहे हैं, दोनों मिलके वो कर रहे हैं।
मतलब हिंदुओं के साथ ज्यादा किया जा रहा है।
हाँ हाँ।
तो ये मैं आपको लाइव कॉल दिखा रही हूं। ये एक हिंदू रिफ्यूजी कैंप में रहती हैं। इनका नाम क्या है?
তোমার নাম কি?
মালতী বিশ্বাস।
মালতী বিশ্বাস।
हाँ, मालती विश्वास।
মালতী বিশ্বাস।
ये देखिए हिंदू हैं, इनके भाई बांग्लादेश में हैं। क्या करने गए हैं वहां पर?
উদা তোমার বা- ওইখান থেকে ছোটবেলা থেকে বাড়ি নাকি দাদা?
क्या करने?
हाँ, उधर छोटे जब पैदा हुआ उधर से ही, उधर ही है।
उधर ही है।
हाँ।
तो ये मैं आपको लाइव कॉल पर सुनवा रही हूं कि वहां क्या हो रहा है। दस दस बीस बीस लोग आते हैं, घर में आगजनी करते हैं, रहना मुश्किल हो गया है। ये एक बाबा और है मेरे साथ, तुम इधर आओ। मैंने इस बच्चे को थोड़ा ट्रांसलेटर की तरह रखा हुआ है, इनको आप जरा इधर आइए। इनको ट्रांसलेटर की तरह रखा हुआ है क्योंकि ये मुझे हिंदी में बता पा रहे हैं। बाबा क्या नाम?
प्रेमानंद साहा।
प्रेमानंद शाह। हिंदी समझ आती है थोड़ा थोड़ा?
হিন্দি বুঝো?
अच्छा, आप आपका क्या नाम है? अच्छा, है?
চায়না বিশ্বাস। আমি কি হিন্দি টিন্দি কিছু জানি
हिंदी नहीं? अरे ये बताएंगे हिंदी। आपके भी शायद वहां पर कोई बांग्लादेश में है ना, इनसे पूछो जरा।
তোমার বাংলাদেশে কেউ আছে?
আছে, আমার শাশুড়ি আছে।
उनका हाँ, सास है।
सास है? बात हुई उनसे?
नहीं।
बात नहीं हो पा रही है, उनसे पूछ के बताओ।
তো কি বা- কবে হয়েছিল কথা?
बात कब बात हुई थी आखिरी?
অনেক দিন আগে।
बहुत दिन बाद, बहुत हो गया।
बहुत दिन बाद। नहीं, फोन नहीं लग रहा है?
না আর লাগে এখন আমাদের আগে অনেক থেকে অনেক দিন থেকে যোগাযোগ নাই।
हाँ? फोन नहीं लग,
बहुत दिन से वो बात नहीं हो पा रहा है।
बात नहीं हो पा रहा है। आपका कोई वहां पर है बाबा? बेटी है शायद वहां पर ना,
বেটি না, বহিন বহিন।
बहन है वहां पर। बात हुई थी फोन पर? बात हुई है? पूछो, फोन पर बात हुई है?
ফোন পে ফোনে কথা বলো?
হ্যাঁ।
কবে কথা বলেছো?
এই পাঁচ সাত দিন আগে।
পাঁচ সাত দিন हो गया बात किया।
पांच सात दिन। तो वहां पे पता है जो हिंसा हो रही है हिंदुओं के साथ में, मालूम है इनको?
তুমি জানো যে ওখানে ঝামেলা ঠামেলা হচ্ছে?
হ্যাঁ, এমনি শুনলাম শোনা যাচ্ছে।
এমনি শুনেছি।
डर, पूछो, डर लग रहा है अपनी बहन के लिए?
তোমার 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 কি হ্যাঁ, তোমার কি ভয় লাগছে তো ওইখানে ই হচ্ছে, ভয় লাগছে নাকি?
বাইরে টিভি আছে আমার, টিভিতে আমার ভয় লাগবে কেন?
इनको डर नहीं लग रहा है, उनको डर लग रहा है।
उनको डर लग रहा है। कुछ बताया उनको उन्होंने कि उनके साथ कुछ हुआ?
তা তোমাকে কিছু বলেছে ফোন করে
पूछो,
না।
যে আমাদের সাথে কোনো অত্যাচার হচ্ছে কিংবা?
না, ও।
बात ही नहीं हो पा रही है, है?
नहीं, हाँ।
तो ये हिंदी, अ, हिंदू रिफ्यूजी कैंप है और मैंने आपको लाइव भी सुनवाया। इनके भाई वहां पर फंसे हुए हैं, सुभाष उनका नाम है। अभी भी मैं आपको दिखा देती हूँ, जरा दिखाइए। अ, हाँ, ये देखिए, ये, अ, लाइव जुड़े हुए हैं सुभाष जी मेरे साथ में और ये बांग्लादेश में मौजूद हैं और क्योंकि, अ, अ, दस दिन से ये वहाँ पर ही हैं, यहाँ आना जाना करते, लेकिन, अ, वहाँ पर वो बता रहे हैं कि वहाँ स्थितियाँ उनके लिए बहुत ठीक नहीं हैं और सिर्फ उनके साथ ही, यानी कि जो हिंदू परिवार हैं उनके साथ ज़्यादा किया जा रहा है। लोग आते हैं, आगजनी करते हैं। लाइव, लाइव कॉल आप देख रहे हैं। मैं फिर से आपको दिखा रही हूँ, मैं इसलिए नहीं बात कर पा रही हूँ उनसे क्योंकि लैंग्वेज का थोड़ा बैरियर है। आपको हिंदी, हिंदी समझ आती है थोड़ी थोड़ी? हिंदी हिंदी नहीं समझ आती है, हिंदी समझ नहीं आती है, लेकिन उनकी बहन जरूर परेशान है। जरा इनसे पूछिए, भाई के लिए परेशान है, वो बता रहे हैं कि वहां पर होता है,
কি তোমার ভাইয়ের জন্য কি ই হচ্ছে নাকি কিছু কষ্ট ফষ্ট কিংবা?
না, সে তো মন খারাপ হবে, এক দেশ থেকে আরেক দেশে ঝামেলা হচ্ছে, মারামারি হচ্ছে, সে তো মন খারাপ
ও बोल रहा है वो खराब हो रहा है अभी।
खराब हो रहा है ना माहौल वहां पर।
हाँ हाँ।
तो ये हिंदू रिफ्यूजी कैंप में मैं हूं और ये आपने देखा ही कि किस तरीके से इनके भाई वहां पर परेशान हैं। उनको भी लाजमी है, डर लग रहा है, लेकिन गरीब व्यक्ति है, क्या करे, वहां का-, कमाने खाने गया था या ये वहां रह ही रहे हैं, कोई और ऑप्शन अभी नहीं है। एक घर में दस दस बीस बीस लोग रह रहे हैं, ये उसकी बानगी दे रही है। कैमरा पर्सन निजाम के साथ सपना शुक्ला, News18 India.
হ্যাঁ, বলতে হবে যে পাশে ঝামেলা হচ্ছে তোরা।